तो दोस्तों बाजर कंपनी का पुट्टी पॉलिश मशीन मेरे पास रिपेयर करने लेके आया है। इसमें Armature ख़राब हो गया है तो हमें Armature चेंज करना है, bearing चेंज करेंगे। तो आप पूरा वीडियो को देखिए। आप देखेंगे तो लगेंगे मशीन में Armature ख़राब नहीं हुआ है, इसमें ऐसे देखने से ठीक ठाक लगता है। मशीन जब भी लोड में चलता है ना, बढ़िया से चल नहीं पाता है, उसमें प्रेशर देने से बंद हो जाता है। Armature बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ है तो Armature खोलने के बाद आपको दिखाएंगे तो आपको कैसे खोलना है। तो आप इसमें देखिए, इसमें प्ले जो होता है ना, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको पहले इसमें तीन नट रहते हैं वो खोलना है, उसका अंदर वाला उसमें भी तीन नट रहता है उसको खोलना है। तो धीरे से ऐसे प्रेस करने से बाहर हो जाएगा। मैं पहले खोल रहा था तो मेरे को बहुत ज़्यादा तकलीफ मिला है। मशीन को काम करते हुए मेरे को तीन घंटा से ज़्यादा लगा है, तो बहुत ही टाइम लगा था। थोड़ा काट छाट किए हैं और थोड़ा फास्ट करके वीडियो को आपको दिखा रहे हैं। तो आपको ऐसे हैंडल को पहले खोल लेना है। तो हैंडल का कवर खोलने के बाद इसमें आपको पहले चार नट बॉडी में देखने को मिलते हैं, आप फाइबर के अंदर, और आपका दोनों साइड में एक नट और इसमें तीन नट देखने को मिलते हैं। तीन नट खोलने के बाद आपको इसको खोलने का ज़रूरत नहीं था, मैंने देखा नहीं था, मैंने सोचा ऐसे उसको टाइट रहते हैं। तो वो बॉडी का नट होता है, आपको धीरे से खोलने से इसमें गियर बाहर हो जाएगा। इसमें दो अलग-अलग गियर है, तो Armature के अंदर एक गियर होता है और उसके अंदर भी और एक गियर है। दोनों गियर से मशीन को चलते हैं। मशीन को लोड को बहुत ही कम करते हैं और इसमें पावर भी देते हैं। तो मशीन मेरे को बहुत पसंद है। इसमें एक गियर मैंने ओपन नहीं कर पाया, हाइड्रोलिक प्रेस में भी प्रेशर दे के खोलने की कोशिश किया था, फिर भी वो बाहर नहीं आया। ऐसे धीरे से प्रेस खोलने से खोल जाता है, ऐसे धीरे धीरे आपको खोलना है। देखिए बड़े से खोल गया है। तो इसके अंदर और एक गियर है, देखिए हम आपको खोल के दिखाते हैं। आप वीडियो को पहले पूरा देखिए। देखिए धीरे से प्रेस करने से और एक गियर बाहर आ गया है। ये जो गियर है ना, ऐसे स्पैंडल पंखा के साथ फिक्स्ड है, तो ऐसे घुमाने से ये घूमता है। तो इसमें जो बड़े वाले गियर है ये ओपन हो जाता है। तो इसमें bearing रहता है, सभी bearing हमें चेंज करेंगे। तो छोटे वाला जो गियर कास्टिंग में रखा हुआ है वो मैं ओपन नहीं कर पाया, तो आपके साथ हम शेयर करेंगे। पूरा वीडियो को आप देखिए। ये मशीन किसने रिपेयर किया था, उसने बहुत सारे स्क्रू को गलत फिटिंग किया है। तो इसमें क्या है, फाइबर कसने के लिए कुछ स्क्रू है और जो एल्यूमिनियम है उसको फिटिंग करने में कुछ स्क्रू रहता है, उसको जानकारी नहीं होता। कभी कभार गलत स्क्रू फिटिंग करने से मशीन ख़राब हो जाता है। तो देखिए कैसे फिटिंग रहते हैं। तो हम ओपन किए हैं, देखिए तो मैंने भी पहली बार देख रहा है ऐसे मशीन है। तो मशीन का जो फिटिंग्स है ना थोड़ा अलग है। देखिए इसमें जो स्क्रू है ना, ये जो स्क्रू रहता है इसमें फिटिंग नहीं होता है। दोनों स्क्रू इसमें फिट कर दिया। ये एल्यूमिनियम से फिट होता है, मिनी थ्रेड स्क्रू है, और फाइबर में जो स्क्रू फिट होता है वो अलग होता है। तो ऐसे नहीं बाहर आएगा, उसको हम अलग से बाहर करना है। देखिए इसमें जो फिटिंग्स ना बहुत ही अच्छे है। पहले ऑयल सील दिए है, ऑयल सील देने के बाद बैरिंग है, तो इसमें भी एक बैरिंग है, इसमें 607 बैरिंग फिट है। तो इसमें कैसे आपको खोलना है वो भी हम आपको दिखा देते हैं। तो इसमें हमें एक सर्क्लिप को बाहर करना है, तो उसके बाद ये बाहर हो जाएगा। सर्क्लिप बाहर करने के बाद हमें ये गियर है तो फैन के साथ फिक्स होता है, आप वो भी खोल पाओगे। तो बैरिंग थोड़ा प्ले है, हमें बैरिंग चेंज करने हैं। इसमें सर्क्लिप ओपन करने के बाद हम पुलर के मदद से गियर को ओपन करेंगे।
देखिए मैंने Armature बाहर कर लेता हूँ। इसमें Armature ख़राब हो गया है, Armature एक साइड से स्पार्क हो गया है। तो ये होने का जो वजह है ना, इसमें पीछे वाला जो रबर है ख़राब है। तो हमें कैसे खोलना है हम आपको दिखा देते हैं। ऐसे आगे पीछे टक्कर मारने से इसमें आगे वाला बैरिंग खोल जाएगा। धीरे से आपको ऐसे टक्कर मारना है, ऐसे ऐसे करने से बाहर हो जाएगा। देखिए देखिए यहाँ से Armature ख़राब हो गया है। देखिए बहुत ज़्यादा फ्लैश हुआ है। तो ये मशीन किसने रिपेयर किया था, तो मैंने बाद में देखा इसमें बैरिंग प्लेस ख़राब है। तो फील्ड कॉइल देखिए, फील्ड कॉइल क्वालिटी बहुत ही अच्छे है। तो इसमें हम ये वाला जो सिस्टम है इसको खोल पाएंगे, जहाँ पे हम पॉलिश का पॉलिशर डालते हैं ना, इसमें अंदर एक पिन है। ये पिन को बाहर करने से पिन एक रबर से टाइट रहता है, ये आप चेंज कर पाओगे। मैंने पेयर पास कुछ पेयर पास के बारे में कुछ आपको डिटेल्स जानकारी दिखाएंगे। तो बर्जर कंपनी पेयर पास दे देता है, उसमें बैरिंग छोड़ के आप सब कुछ ऑर्डर कर सकते हो। बैरिंग ए सी एच दे देते हैं, उसमें प्राइस बहुत ही ज़्यादा लेते हैं। तो इसमें पेयर पास जो भी है आप ऑर्डर करने से मिल जाएंगे। यहाँ से ये ऑयल सील को बाहर करना है। तो ये जो इसमें अंदर जो बैरिंग है ना, मैंने ओपन करने की बहुत कोशिश किया, ओपन नहीं हो पाया। तो आपके साथ हम शेयर करते हैं। मेरे हाइड्रोलिक प्रेस मशीन में जैसे सभी मशीन ओपन करते हैं, ऐसे कुछ पाइप देने के बाद हाइड्रोलिक प्रेस से इसको ओपन करने की मैंने कोशिश किया, बहुत बार कोशिश किया, उसको बाहर नहीं आया, टूट जाएगा इसी डर से मैंने उसको खोल खोला नहीं। तो बैरिंग थोड़ा टाइट हो गया था, मैंने उसको सैनिटाइज़र और ग्रीसिंग करके उसको फ्री करके मशीन को फिर से फिटिंग करके चला दिया। देखिए इसमें नया Armature मैंने ऑर्डर दिया था, वो मिल गया था। तो इसमें Armature आप देखिए, तो Armature का क्वालिटी मेरे को बहुत अच्छा लगा।
तो ये Armature हमें फिटिंग करना है। तो देखिए दोनों Armature बिल्कुल सेम है। आपको एक अच्छे वाला पॉलिशर मशीन खरीदना है तो बर्जर कंपनी का पॉलिशर मशीन खरीद सकते हो। इसमें पेयर पास भी मिलते हैं और इसमें रिपेयर भी थोड़ा टाइम लगता है। तो मैं पहली बार खोला था तो जानकारी मैंने जितना उसमें जानकारी लेना था मैंने ले लिया, तो आपके साथ हम वीडियो में शेयर करते हैं। तो कैसे आपको खोलना है, उसमें कैसे खोला जाता है। सभी मशीन जैसे होता है ये भी सेम है। इसमें बहुत सारे स्क्रू है, फंक्शन दो फंक्शन इसमें फिटिंग है, दोनों गियर फिट होता है। देखिए गियर का फंक्शन आपको ऐसे होता है, कटिंग रहता है। तो इसमें बेरिंग भी हमें चेंज करेंगे। नया Armature में हम गियर bearing फिटिंग कर लिए हैं, बड़े से फिटिंग हो गया है। तो हम नया Armature को मशीन में फिट कर लेते हैं।
देखिए, इसमें जो बेरिंग होता है ना, थोड़ा साफ़ करते हैं। साफ़ करने के बाद कैसे बेरिंग को ओपन करते हैं, आपके साथ शेयर करते हैं। तो Armature का पीछे वाला जो बेरिंग प्लेस है, उसमें हम थोड़ा फेविक्विक डाल लेते हैं। उसके बाद हम ठोक के बेरिंग को फिटिंग करते हैं। तो उसके बाद हाथों से खींचने से बेरिंग बाहर हो जाएगा। हम नया बेरिंग फिटिंग कर लेते हैं। बेरिंग का साइज़ है सिक्स ज़ीरो सेवन।
इसमें जो गियर फिटिंग होता है ना, इसके अंदर एक छोटे से बॉल होता है, वो बॉल हैमर से ठोकने से गिर जाएगा, तो हम हाइड्रोलिक पेस्ट की मदद से इसको गियर को फिटिंग करते हैं। इसके अंदर एक सर्क्लिप है, उसको हमें लॉक करना है। सर्क्लिप पहले हम बड़ा करके खोला था, सर्क्लिप को छोटा करेंगे, उसके बाद फिटिंग करेंगे।
देखिए इसमें फिटिंग करने का तरीका है, इसमें एक होल होता है तो एक पिन रहता है, इसमें एक रबर रहता है। रबर को आपको पहले डालना है, उसके बाद रबर को नीचे डाल लेना है। तो इसमें जो बड़े स्पैंडल है उसके अंदर उस पर आपको फिटिंग करने के बाद रबर ऐसे रखने के बाद उसमें पिन को धीरे से पेस्ट करके फिटिंग करना है। ये जो रबर है इसको फिटिंग करना है इसके अंदर, तो ऐसे आपको धीरे करके इसको फिटिंग कर लेना है। तो ऐसे डालने के बाद आपको इसमें पिन को अंदर से पेस्ट करके इसको अंदर डालना है। तो इसमें थोड़ा प्ले रहता है, एक दिक्कत नहीं है। तो इसमें बेरिंग फिक्स्ड होता है। मशीन मैंने फिटिंग कर लिया, सीरीज में टेस्ट कर रहा हूँ। मशीन बड़े से कनेक्शन आ रहा है, डायनामो में मशीन को चला लेते हैं।
bearing এরকম লাফাচ্ছে কেন?
কড়কড় করছে মানে
ব্যারিং প্লেসটা লাফাচ্ছে কেন? কড়কড় তো করবে, ব্যারিং প্লেসটা লাফাচ্ছে কেন? এটাই তো সমস্যা। जब Armature को हम चला रहे थे तब देखा इसमें जो Armature है ना बहुत ही ज़्यादा अप एंड डाउन कर रहा है, तो कार्बन ऊपर नीचे हो रहा है, जैसे थोड़ा ऊपर उठ रहा है कभी थोड़ा नीचे जा रहा है। ये होने का एक ही कारण होता है, बेरिंग जो का जो रबर है ना थोड़ा ख़राब हुआ है, तो बड़े से बेरिंग फिटिंग नहीं है। जब भी मशीन चलता है वो वाइब्रेशन होता है, तो ऐसे करने पर Armature ख़राब होने का चांस होता है। तो इसमें रबर हमें खोल के चेंज करना है। तो पीछे वाला जो रबर है इसमें जो 801 में जो मशीन होता है इसमें पीछे वाला जो रबर फिट होता है सेम रबर इसमें फिटिंग होंगे। कभी कभार गलती हो जाता है, 600 मशीन में जो रबर फिट होता है वही फिटिंग कर देते हैं, दोनों रबर सेम है, मतलब कि साइज सेम है, उसमें 600 थोड़ा पतला होता है, 801 थोड़ा मोटे होता है, यही अंतर है, आपको देख के फिटिंग करना है। मशीन फिटिंग करने के बाद हम चला के देखते हैं, मशीन बड़े से चलेगा, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। मशीन बड़े से चल रहा है, इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। इसमें गियर में थोड़ा साउंड दे रहा था, गियर में ग्रीसिंग नहीं था, फिर भी मशीन को चलाया, इसी वजह से गियर थोड़ा ख़राब हुआ है। तो चलने के बाद ठीक हो जाएगा। आपको अच्छा वाला एक पॉलिशर मशीन खरीदना है तो बाजार कंपनी का मशीन खरीद सकते हो, बहुत ही अच्छे है। आप पेयर पास भी आपको मिल जाएंगे।
নিজেদের ঘুরছে নিজেদের খুলবে নি হ্যাঁ?
খুলবে না, খোলার দিকে খুলে নি, উল্টো দিকে খুলবে। দেখলো ঘুরছে কোন দিকে, এদিকে, তো এদিকে ঘুরছে তো, তো এই মালটা অ্যাকচুয়ালি এদিকেই নামবে, আর আমরাকে এটা ধরে রাখতে হবে ফিক্সড, ঠিক আছে? এ দেখো তাহলে কিন্তু ওইদিকেই খুলবে, যে এদিকে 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 ঘুরিয়ে যদি আমরা খুলি এটা এদিকে খুলবে, ঠিক আছে? তো আমরা কি করি, এইটা এইটা খুলছি তো, মানে এই এইটা খুলছি তো, তো এইটাকে আমরা এদিকে ঘোরাতে হবে, ঠিক আছে? তো খোলাটা হবে এইটা ফিক্সড রাখতে হবে, এই হাতটা ফিক্সড, ঠিক আছে? এই হাতটা ফিক্সড আর একে নামাতে হবে, ঠিক আছে? তাহলে সোজা দিকেই খুলবে। তো খোলাটা আমাদের রং হচ্ছিল, ঠিক আছে?
मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करके बताना मेरे वीडियो आपको कैसा लगा।